नमस्कार, मैं हूँ अमित पालित और इस वक्त की एक बड़ी खबर, देश में एक बार फिर से pfi की विस्फोटक साजिश का खुलासा हुआ है। bihar police ने एक बड़ा टेरर नेटवर्क एक्सपोज किया है जिसमें अतहर और जलालुद्दीन नाम के दो आतंकी गिरफ्तार हुए हैं। दो हज़ार सैंतालीस तक इंडिया को इस्लामिक स्टेट बनाने का प्लान डिकोड हुआ है। कैसे यह पूरा नेटवर्क काम कर रहा था आपको बताएँगे, लेकिन सबसे पहले इस वक्त का अपडेट आपको बता दें। pfi के इस नेटवर्क की जांच में अब NIA भी शामिल हो गई है। NIA की टीम पटना पहुंची है और पीएम के पटना दौरे से पहले पुलिस pfi का नेटवर्क खंगाल रही है। इसी दौरान इस खौफनाक साजिश का खुलासा होता है कि आखिरकार किस तरह से pfi के दो एक्टिव मेंबर्स दो हज़ार सैंतालीस में भारत को इस्लामिक स्टेट बनाने के मकसद को लेकर लोगों को ट्रेन कर रहे हैं, लोगों को गुमराह किया जा रहा है। उसके लिए पूरा का पूरा एक प्लान तैयार किया गया, डॉजियर तैयार किया गया है। bihar police ने pfi के टेरर नेटवर्क से जुड़े एक और शख्स को फुलवारी शरीफ से गिरफ्तार किया है। इस मामले में पुलिस अब तक तीन लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है, जिसमें अतहर और जलालुद्दीन शामिल हैं, जबकि 26 लोगों पर एफआईआर दर्ज हो चुकी है। इससे पहले पटना के फुलवारी शरीफ में पुलिस ने athar parvez और mohammad jallauddin के नाम से दो लोगों को गिरफ्तार किया है। इन पर देश विरोधी गतिविधियों में शामिल रहने, मुस्लिमों को भड़काने के आरोप हैं। पकड़े गए दोनों आतंकी pfi और sdpi के एक्टिव मेंबर हैं, जो मुस्लिम युवाओं को हथियार चलाने की ट्रेनिंग देते हैं। इनके पास से एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट भी बरामद हुआ है, जिसका नाम है इंडिया 2047। इस डॉक्यूमेंट में लिखा है कि दो हज़ार सैंतालीस तक इंडिया में इस्लामी राज कायम करना है। इसमें यह भी लिखा है कि pfi में अगर भारत के 10% मुस्लिम जुड़ जाते हैं तो हिंदुओं को घुटने पर लाने की क्षमता रखते हैं और साथ ही मुसलमानों को उनकी पुराने गौरव और पुरानी सल्तनत वापस ले सकते हैं। हैरान करने वाली बात है कि जलालुद्दीन फुलवारी शरीफ में नगर परिषद का चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहा है। IndiaTV संवाददाता नीतीश चंद्र ने फुलवारी शरीफ में रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर जलालुद्दीन का घर ढूंढा और वहां से एक रिपोर्ट भेजी, आपको दिखा रहे हैं।
बिहार की राजधानी पटना में हिंदुस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश रची जा रही थी। इस देश विरोधी साजिश का खुलासा पटना पुलिस ने किया है। पटना पुलिस ने पटना के फुलवारी शरीफ इलाके से दो लोगों को गिरफ्तार किया है। झारखंड पुलिस के retired sub inspector mohammad jallauddin और उनके एक सहयोगी को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। फुलवारी शरीफ में ये जो घर है वो mohammad jallauddin का घर है। ये एक रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर हैं झारखंड पुलिस के और पुलिस ने ये जानकारी दी है कि इसी घर में sdpi और pfi का कार्यालय चल रहा था और यहाँ पर ट्रेनिंग दी जा रही थी। मार्शल आर्ट और फिजिकल ट्रेनिंग के नाम पर यहाँ पर हथियार चलाने की ट्रेनिंग दी जा रही थी, चाकू और तलवार चलाने की ट्रेनिंग दी जा रही थी और यहाँ से कई जो डॉक्यूमेंट्स बरामद किए हैं पुलिस ने वो बिल्कुल चौंकाने वाले हैं। सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स है, उसे किसी को बांटने की बात उसमें नहीं लिखी हुई है, लेकिन ये कहा गया है कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को इस्लामिक कंट्री बनाना है और इसके लिए भारत के खिलाफ युद्ध छेड़ने तक की बात कही गई है और ये भी कहा है कि हमें इसके लिए पाकिस्तान और टर्की जैसे देशों से मदद भी चाहिए। तो ये जो जानकारी आई है ये बिल्कुल चौंकाने वाली है और इसमें यह कहा गया है कि हमें जब भारत के खिलाफ युद्ध छिड़ना है तो उसमें हमारे कैडर तो मदद करेंगे ही, साथ ही साथ हमें दूसरे जो इस्लामिक कंट्री हैं उनसे भी मदद की अपेक्षा है। टर्की से हम हमने अपना जो रिलेशन है उसको डेवलप किया है और ये सारी बातें उस सेक्रेट डॉक्यूमेंट में कही गई है। ये भी कहा गया है कि यदि 10 प्रतिशत जो मुस्लिम है वो भी PFI का साथ दे दें तो जो बहुसंख्यक आबादी है, जो कमज़ोर है, कायर है, उसको घुटनों पर लाया जा सकता है और भारत को एक बार फिर से इस्लामिक कंट्री के तौर पर स्थापित किया जा सकता है। ये सारी जानकारी मिलने के बाद पुलिस के कान खड़े हो गए हैं और पुलिस अब पूरे इस मामले को देख रही है। mohammad jallauddin जो कि झारखंड पुलिस में एक रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर हैं, इनके घर पर जो ट्रेनिंग का काम चल रहा था, 6 और 7 जुलाई को यहाँ पर ट्रेनिंग हुई थी और पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज भी यहाँ से बरामद किया है और उसमें ये कहा गया है कि यहाँ पर जो ट्रेनिंग दी जा रही थी, जो लोग आ रहे थे वो झारखंड से, पश्चिम बंगाल से, केरल से, तमिलनाडु से आ रहे थे और उन्होंने अपना नाम बदल कर यहाँ होटल बुक किया था और उनका जो एयर टिकट था वो भी नाम बदल कर का था। तो ये सारी जानकारी जब पुलिस को मिली है तो पुलिस के कान खड़े हुए, पुलिस का जो शक है, संदेह है और गहरा गया। हालांकि जो परिवार के लोग हैं वो इस मामले पर अभी बातचीत नहीं करना चाहते हैं। उनके बेटे से मेरी बातचीत हुई, उन्होंने कहा है कि इस मकान को किराए पर ज़रूर दिया गया था, लेकिन PFI का कार्यालय अभी शुरू नहीं हुआ था और जो एक सहयोगी की बात कही गई है athar parvez की, उससे पिताजी का कोई संबंध नहीं है। यहाँ पर जो मेडिसिन की एक दुकान है जो अभी बंद है, यहाँ पर उनके पिताजी इसमें यहाँ पर बैठा करते हैं और यहाँ उन्होंने अभी चुनाव लड़ने का भी एक प्लान किया था। तो परिवार के लोगों का जो भी पुलिस के आरोप हैं उनसे इनकार है, लेकिन पुलिस जो बात रख रही है, जो तथ्य रख रही है, उसमें जो जानकारी दी गई है वो बिल्कुल चौंकाने वाली है। और ये भी जानकारी दी गई है कि जो कई ब्लास्ट की घटनाएं हुई हैं उसमें जो अभियुक्त रहे हैं उनके बेलर के तौर तौर पर जो athar parvez है उसने भूमिका निभाई है और अतहर के एक भाई को ब्लास्ट मामले में एक्यूज्ड भी साबित किया गया है। और इस तरह से जो एक बैकग्राउंड है इन लोगों का वो एक आपराधिक बैकग्राउंड रहा है। अब पुलिस और तमाम पहलुओं को खंगाल रही है, चूँकि खुफिया एजेंसियों से भी ये जानकारी पुलिस को मिली थी और उसके बाद से ही पुलिस लगातार इस पूरे इलाके में दबिश कर रही थी। और ये जो फुलवारी शरीफ का इलाका है, आप देखिए ये काफ़ी घनी आबादी का इलाका है और इसी जगह, इसी मकान में जो ऊपरी हिस्सा है उसमें किराए पर PFI और sdpi को देने की बात कही गई थी। और यहाँ पर एक पोस्टर हम आपको दिखा सकते हैं, ये mohammad jallauddin खान उर्फ अहमद भाई, ये जो पोस्टर है वो उन्हीं का है। नगर परिषद फुलवारी शरीफ के उपसभापति के उम्मीदवार के तौर पर उन्होंने अपने को रखा है। ये चुनाव अभी होना है।
और उस यहाँ के जो लोग हैं वो इन सब बातों से इनकार कर रहे हैं। उनका कहना है कि कुछ ही दिनों में वो अपनी तरफ से तथ्यों को रखेंगे, अपनी बातों को रखेंगे, लेकिन फ़िलहाल जो जानकारी मिली है उसके बाद पटना पुलिस अब उन सारे जो कॉन्टैक्ट्स हैं उनको खंगाल रही है कि कैसे यहाँ से देश विरोधी गतिविधियों को संचालित किया जा रहा था, कैसे एक जहर यहाँ भरने की ट्रेनिंग दी जा रही थी, जो खासतौर से युवा थे उनके मन में एक नफ़रत का बीज बोने की जो कोशिश की जा रही थी, वो उन सारे पहलुओं को अब पुलिस यहाँ पर ढूंढ रही है। कैमरामैन विनोद कुमार के साथ नीतीश चंद्र, IndiaTV, पटना।
तो लगातार जो pfi के अलग-अलग मॉड्यूल्स देश में सामने आ रहे हैं, उससे बात बिल्कुल साफ हो जाता है कि आखिरकार किस तरह से कोई भी राज्य, अब देखिए कि किस तरह से पहचान छुपाकर होटल में रहते हैं, बैठकों में आतंकी एजेंडे चलाते हैं। इसमें pfi और sdpi जो उनका दूसरा अंक है या पॉलिटिकली जो विंग है sdpi, वो किस तरह से लोगों को गुमराह कर रहा है, लोगों को मजहब के नाम पर किस तरह से रेडिकलाइज किया जा रहा है, और जो एक मकसद रखा गया कि दो हज़ार सैंतालीस तक इस भारत को यहां पर इसे इस्लामिक स्टेट कायम करना है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।